पॉइंट्स मैं थोड़ा सा पढ़ के सुनाती हूँ ये कि बाबा ने 18 जनवरी की मुरली को जब बाबा ने अंतिम स्वरूप और अंतिम सेवा की बात हमें सिखाई थी, तो बाबा ने कहा कि अगर हम ये लाइट स्वरूप की स्थिति में स्थित होंगे तो क्या-क्या हो जाएगा। ये पॉइंट्स हमेशा पक्के करके रखने हैं, नोट कर लेना क्या-क्या हो जाएगा। तो फर्स्ट पॉइंट है, कोई भी कार्य हल्का हो जाएगा, क्योंकि हमारे कार्य की जिम्मेवारी है ना हमारे को। तो बाबा ने कहा पहली पॉइंट, कोई भी कार्य हल्का हो जाएगा, बुद्धि लगाने की भी आवश्यकता नहीं रहेगी। दूसरी पॉइंट, ये करें या ये न करें ये भी सोचना नहीं पड़ेगा। अर्थात क्या होगा, ज्यादा थॉट्स नहीं चलेंगे, बहुत क्लियर, एक ही थॉट चलेगा। ये करें या ये न करें ये भी सोचना नहीं पड़ेगा। तीसरी पॉइंट, बुद्धि में वही संकल्प होगा जो यथार्थ है। इस विजुअलाइज करो इस बात को कि कोई भी कार्य में मन बुद्धि में सिर्फ एक ही संकल्प उठेगा जो यथार्थ है। अभी तो कितना टाइम जाता है, इतने संकल्प होते हैं, फिर उसमें से सोचते हैं ये राइट, ऐसा नहीं, वैसा वैसा, कितना थॉट प्रोसेस चलता है। फिर उसमें से एक थॉट लेते हैं, फिर किसी को पूछते हैं आपको क्या लगता है। हमारा कितना टाइम और एनर्जी इसमें जाती है। और अगर हम हर घंटे योग अभ्यास करें तो बाबा ने कहा बुद्धि में वही संकल्प होगा जो यथार्थ होगा। फिर अगली पॉइंट, सब कार्य स्वतः ही होते जाएंगे, क्योंकि हमारा एम है ना हमारी जिम्मेवारी पूरी करना। तो बाबा ने कहा सब कार्य स्वतः ही होता रहेगा। अगली पॉइंट, हम कर रहे हैं ये भी स्मृति में नहीं रहेगा। ये विजुअलाइज करना है कैसी होने वाली है ये जीवन। हम कर रहे हैं ये भी स्मृति में नहीं रहेगा। कर्म अपनी तरफ आकर्षित नहीं करेगा। अगली पॉइंट, संकल्प से सारी कारोबार चलेगी, बोलने की आवश्यकता नहीं होगी। आप सोचिए कितना टाइम बच रहा है, कितना टाइम बच रहा है और कितनी एनर्जी बच रही है। कितना टाइम बच रहा है, कितनी एनर्जी बच रही है। संकल्प एक ही चलेगा, सब कार्य हल्का होकर करेंगे, सब कार्य स्वतः होता जा रहा है, हम कर रहे हैं ये स्मृति में नहीं आएगा, कर्म अपनी तरफ आकर्षित नहीं करेगा, संकल्प से कारोबार चलेगी, बोलने की आवश्यकता नहीं होगी, व्यर्थ संकल्प समाप्त हो जाएगा।
अपना और औरों की बुद्धि में संकल्प वही उठेगा जो होना है। इसको अंडरलाइन करें। अशरीरी स्थिति का अभ्यास करने से, हर घंटे योग करने से बुद्धि में सिर्फ वही संकल्प उठेगा जो होना है। ये हम विजुअलाइज करें, इसका मीनिंग क्या है। सिर्फ जो ड्रामा में अगली चीज होनी है वही मेरी बुद्धि में संकल्प उठेगा, जो नहीं होना है वो उठेगा ही नहीं। कितना टाइम और एनर्जी बचा, कितना टाइम और एनर्जी बचा। फिर अगली बात, सबकी बुद्धि में भी एक ही संकल्प उठेगा कि यही करना है। तो दूसरों को समझाना, दूसरों को एक्सप्लेन करना, मतभेद को खत्म करना, टाइम बच गया, एनर्जी बच गई। सबकी बुद्धि में एक ही संकल्प उठेगा, यही करना है। और लास्ट पॉइंट, सभी कारोबार इशारों से चलेगी, इशारों से चलेगी। ये थी 18 जनवरी की मुरली, रिवाइज्ड कोर्स 1972 की मुरली है, लेकिन इस वर्ष 18 जनवरी की मुरली में आया था। इन पॉइंट्स को पकड़ के रखना है कि मुझे लगता है हर घंटे 10 मिनट रुकना, हर घंटे 5 मिनट रुकना, तो मेरा टाइम जा रहा है। बाबा हमें वो विधि सिखाते हैं जिससे सिर्फ समय नहीं बचता, शक्ति आत्मा की बचती है। सोचो, बुद्धि में सिर्फ वही संकल्प उठेगा जो होना है, सबकी बुद्धि में वही संकल्प उठेगा, बोलना नहीं पड़ेगा, इशारों से काम हो जाएगा। हल्के होकर करेंगे, हम कर रहे हैं ये भी फीलिंग नहीं आएगी। सिर्फ क्या करने से, हर घंटे रुककर अशरीरी होने का अभ्यास करने से। तो I am sure कि हम सब हर घंटे के बाद 5 मिनट वाला होमवर्क कर रहे हैं।
Join Power of Sakash. Please subscribe कीजिए Power of Sakash YouTube channel and press bell icon ईश्वरीय महावाक्यों के लिए, महारथियों की पावरफुल क्लास और कमेंट्री सुनने के लिए। ओम शांति।